हेलो गैस कैसे है आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि पोको M6 5G फॉन में आप लोग डबुल टेप स्क्रीन ओन एन ओफ कैसे कर सकते हो अगर आपके पास है पोको M6 5G फॉन है और इस फॉन में जो आपको डबुल टेप स्क्रीन ओन एन ओन ओफ करना है मतलब आप लोग चाते हो कि जब भी आपके screen में double tap किया जाए तो आपको screen है वो lock हो जाए और फिर से double tap करेंगे तो आपको screen है वो wake हो जाए मतलब unlock हो जाए तो कैसे आप लोग अपने phone में double tap screen on and off कर सकते हो अगर आपको बार बार power button पे click करके अपने phone को जो है lock या unlock नहीं करवाना है आप लोग जो है gesture को use करके जैसे कि double tap करके आपको phone को lock और unlock करना है तो कैसे आप लोग इसको करेंगेगा इस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को like कर दीजिए और channel को भी subscribe जरूर से कर लीजिए तो चलिए guys वीडियो को start करते है double tap screen on and off करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद थोरा सा नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option देखने को मिलेगा गया इस lock screen का तो इस lock screen के option पे click करना है click करते ही यह आपको एक option मिलेगा इस double tap to work और turn off screen when device is ठीके गया इस तो इसको आपको on करना होगा on करने के लिए जो switch दिया गया है इस पे click करेंगे click करते ही जो option होगा यह on हो जाएगा on होने के बाद अभी आप लोग double tap screen on and off कर सकते हो मतलब यह पर जो white मतलब जहाँ पर भी आपका phone में white होगा इस white में जो आपको double tap कर दना है तो आपको जो screen है वो बंद हो जाएगा और फिर से आप लोग जो है उसी lock screen में double tap करेंगे तो आपको जो screen है वो unlock भी हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Poco M6 5G phone में आप लोग double tap screen on and off कर सकते हो तो कैसा लगए इस आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलतेगा लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बबाए